दिनांक 20 दिसंबर को पुलिस कॉन्फ्रेंस हॉल पन्ना में जिले के सभी एसडीओपी एवं थाना प्रभारियों की उपस्थिति में पुलिस अधीक्षक पन्ना श्रीमान मयंक अवस्थी जी द्वारा Crime meeting आयोजित कर लंबित अपराधों की समीक्षा की गई। पुलिस अधीक्षक महोदय द्वारा थाना प्रभारियों को निर्देशित किया गया कि सीएम हेल्पलाइन की लंबित शिकायतों को गंभीरतापूर्वक लेते हुए थाना प्रभारी स्वयं शिकायतों का संतुष्टि पूर्वक निराकरण करवाए। इस सप्ताह विशेष अभियान चलाकर समस्त लंबित अपराधों का निकाल करवाए। किसी भी स्थिति में कुल कायमी का पाँच प्रतिशत से अधिक अपराध लंबित नहीं रहने चाहिए। आज दिनांक तक पंजीबद्ध बालक बालिकाओं की गुमशुदगी का पता लगाए, उनके परिजनों से बात करें, बालक बालिकाओं की अधिक से अधिक दस्तयाबी सुनिश्चित करें। संपत्ति संबंधी अपराध जैसे चोरी, लूट, गृहभेदन के अपराधों का निराकरण करते हुए अधिक से अधिक बरामदगी सुनिश्चित करें। विशेष टीम गठित कर स्थायी वारंटियों की तलाश कर अधिक से अधिक तामीली सुनिश्चित करें। लंबित राहत प्रकरणों में फरियादियों को राशि दिलवाए। माननीय मुख्यमंत्री महोदय के निर्देशानुसार नशीले पदार्थों जैसे अवैध शराब, गांजा, नशीली दवाइयों आदि के विरुद्ध विशेष अभियान चलाकर इनके अवैध परिवहन एवं बिक्री के विरुद्ध अधिक से अधिक कार्रवाई सुनिश्चित करें। थाना क्षेत्र में इनके अवैध बिक्री संबंधी शिकायतें मिलने पर थाना प्रभारी के विरुद्ध दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी। चिटफंड संबंधी अपराध जैसे फर्जी कंपनी, फर्जी बैंक आदि से संबंधित शिकायतों पर तत्काल कार्रवाई करें। खाद्य पदार्थों में मिलावट के विरुद्ध अभियान चलाकर अधिक से अधिक कार्रवाई सुनिश्चित करें। मीटिंग में अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक पन्ना श्रीमान B K S Parihar, SDOP Panna श्रीमान R S Rawat, SDOP Ajaygarh श्रीमान B S Parihar, SDOP Pawai श्रीमान R S Yadav, SDOP Gunaur श्रीमान अजय वाघमारे, उप पुलिस अधीक्षक श्रीमान अभिषेक गौतम, रक्षित निरीक्षक श्रीमती देविका सिंह बघेल, समस्त थाना प्रभारी, पुलिस अधीक्षक कार्यालय के सभी लिपिक, साइबर सेल का स्टाफ उपस्थित रहे। INBCN News के लिए जनपद पन्ना से कैलाश पांडे की रिपोर्ट।